हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल POLYTECHNIC CLASSES में। आज हम डिस्कस करेंगे एक नए टॉपिक के बारे में कि ट्रांसमिशन सिस्टम क्या होता है। ट्रांसमिशन सिस्टम के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो Automobile Engineering में आज एक नया टॉपिक कवर करेंगे, ट्रांसमिशन सिस्टम। ट्रांसमिशन सिस्टम में सबसे पहला टॉपिक है हमारा क्लच, कि क्लच क्या होता है, किस तरीके से वर्क करता है, क्या-क्या इसके फंक्शंस होते हैं और ये किस तरीके से नए क्लच को बनाने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है। तो सबसे पहली बात है कि क्लच क्या होता है। क्लच एक ऐसा मैकेनिकल डिवाइस या कंपोनेंट होता है जो इंजन की पावर को या कहें इनपुट पावर को क्रैंकशाफ्ट से गियर बॉक्स में ट्रांसमिट करता है at the time of engagement, at the time of disengagement. Means जब भी हम क्लच को अप्लाई कराते हैं तो वो इंजन की पावर को गियर बॉक्स में ट्रांसमिट करता है जब व्हीकल को रिक्वायरमेंट होती है, और जब व्हीकल को रिक्वायरमेंट नहीं होती है तो ये इंजन की पावर को गियर बॉक्स से डिसएंगेज कर देता है। तो जब भी हमारी रिक्वायरमेंट होती है तो हमारा क्लच जो होता है इस तरीके से वर्क करता है। तो ये हमारा क्लच है, मैंने इसमें मेंशन कर रखा है आपको। क्लच जब किसी वाहन को चलाते समय गियर को बदलने की आवश्यकता पड़ती है तब क्लच का प्रयोग किया जाता है। मोटरसाइकिल या स्कूटर सवार बाएँ हाथ का लीवर अपनी ओर खींचता है, जिससे जबकि चार पहिए का वाहन क्लच पेडल को बाएँ पैर से दबाता है। इस समय क्रैंक शाफ्ट की शक्ति गियर बॉक्स को मिलना बंद हो जाती है, फल इसलिए गियर बदला जा सकता है। गियर बदलने के पश्चात मोटरसाइकिल सवार क्लच से हाथ हटा देता है। इस प्रकार चार पहिए चालक क्लच पेडल से अपना पैर हटा लेता है। अब क्रैंक शाफ्ट की शक्ति गियर बॉक्स से पुनः मिलने लगती है। उपरोक्त से स्पष्ट है कि क्लच का प्रयोग करके इंजन शक्ति को गियर बॉक्स तक रोका जा सकता है, जिससे गियर बदलना सुगम और सुरक्षित होता है, ऐसा टूटने का भय। तो हमने अभी आपको बताया कि क्लच एक ऐसा पार्ट होता है, ऐसा डिवाइसेस होता है जो कि हमारा इनपुट शाफ्ट या कहते हैं क्रैंक शाफ्ट या इंजन शाफ्ट और हमारा जो गियर बॉक्स होता है उनके बीच में लगा होता है। इंजन की पावर को कब ट्रांसमिट करना है, कब ट्रांसमिट नहीं करना है, किस तरीके से ट्रांसमिट करना है, ये सारा काम हमारा क्लच का होता है। ये क्लच हमारा देखता है, जब हम जब हम पैडल को दबाते हैं तो क्लच हमारा अप्लाई हो जाता है। क्लच अप्लाई होने के कारण हमारे इनपुट शाफ्ट और गियर बॉक्स अलग-अलग हो जाते हैं और पावर का ट्रांसमिशन रुक जाता है। और जैसे ही ड्राइवर पैडल को रिलीज़ करता है, क्लच पैडल को, उसी दौरान क्या होता है कि इनपुट शाफ्ट और गियर बॉक्स के बीच में कनेक्शन हो जाता है और कनेक्शन होने के कारण पावर का ट्रांसमिशन शुरू हो जाता है। तो इस तरीके से हमारा क्लच क्या होता है, काम करता है। आगे हम बात करेंगे कि एक अच्छे क्लच की requirement, means requirement of good clutch. तो सबसे पहला पॉइंट है, क्लच को इस प्रकार डिजाइन किया जाना चाहिए कि अधिकतम टॉर्क का संचरण किया जा सके। मीन्स क्लच का जो डिज़ाइनिंग है इस प्रकार होनी चाहिए कि मैक्सिमम से मैक्सिमम टॉर्क का ट्रांसमिशन हो सके। नेक्स्ट पॉइंट, क्लच लेने व छोड़ने पर किसी प्रकार का झटका नहीं लगना चाहिए, अर्थात शक्ति संचरण धीरे धीरे बढ़ना व घटना चाहिए। अगर हम क्लच अप्लाई करते हैं या क्लच रिलीज करते हैं तो उस उस दौरान जो हमारा पावर का ट्रांसमिशन है वो कंटिन्यूसली और स्लोली स्लोली होना चाहिए। अगर इस तरीके से होगा तो क्लच में कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी। नेक्स्ट पॉइंट, क्लच का आकार ऐसा होना चाहिए कि यह कम स्थान में फिट हो सके। मीन्स क्लच की डिज़ाइनिंग इस प्रकार से होनी चाहिए कि वो स्मॉल साइज का भी हो और ईजिली हमारा वो मैकेनिज्म में फिट हो सके। नेक्स्ट पॉइंट बात करें जाए, क्लच प्लेट घिसाव प्रतिरोधी होना चाहिए। मीन्स फ्रिक्शन रेजिस्टेंस या कहें वियर रेजिस्टेंस, इस प्रकार टाइप का हमारा जो क्लच प्लेट होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट, क्लच लेने पर वाहन धीरे धीरे अपने आप आगे नहीं बढ़ना चाहिए, इसे ड्रैगिंग कहते हैं। देखिए क्या होता है, जब भी हम क्लच अप्लाई करते हैं तो क्लच अप्लाई के समय हमारा जो ड्राइव, जो हमारा व्हीकल होता है ये आगे बढ़ना नहीं चाहिए। अगर ये आगे बढ़ेगा तो इसका मतलब ये रहता है कि पावर का ट्रांसमिशन कंटिन्यूसली हो रहा है। तो इन चीज़ों, ये हमारा खासकर ख़ास तौर पर ध्यान में रखना चाहिए कि जब भी व्हीकल में क्लच अप्लाई किया गया है तो व्हीकल का मूवमेंट क्लच से ना हो, क्योंकि उस समय पावर का ट्रांसमिशन स्टॉप हो जाता है। इसी को हम लोग ड्रैगिंग कहते हैं। Next point, clutch lever two wheeler या क्लच पैडल फोर व्हीलर में कुछ फ्री प्ले अवश्य छोड़ना चाहिए। तो ये चीज़ हमेशा होनी चाहिए कि फ्री प्ले मतलब क्या होता है कि जब भी हम क्लच अप्लाई करते हैं या कोई भी लीवर प्रेस करते हैं ना कुछ ना कुछ फ्री मूवमेंट होना चाहिए उस लीवर में, ताकि ब्रेक्स जो अप्लाई हो रहे हो, मीन्स मान लीजिए ब्रेक पैडल लगा है उसमें फ्री प्ले होना चाहिए। तो फ्री प्ले का यहाँ मतलब होता है कि जब ब्रेक अप्लाई कर रहे हैं तो कुछ समय का गैप होना चाहिए। अगर गैप होगा तो वो हमारा फ्री प्ले कहलाता है और जो ब्रेक्स होते हैं वो ईजिली अप्लाई होते हैं। सेम केस हमारे क्लच के समय में भी काम आता है कि जब भी हम क्लच अप्लाई करते हैं तो जैसे ही ड्राइवर प्रेस करें इंस्टेंटली हमारा क्लच अप्लाई ना हो, कुछ सेकंड के बाद हमारा क्लच अप्लाई हो, इसे कहते हैं हम लोग फ्री प्ले। आगे हम बात करेंगे पोजीशन ऑफ क्लच के बारे में कि पोजीशन क्लच कहाँ पर लगा होता है, कौन-कौन सी पोजीशन। ये आपको हमने एक फिगर बना रखा है, इस फिगर में आप देखिए कि हमारा एक पार्ट ये दे रखा है क्रैंक शाफ्ट, ये हमारा है, ये हमारा क्लच है, ये गियर बॉक्स है, ये प्रोपेलर शाफ्ट है और ये प्रोपेलर। तो एक तरह से ये हमने एक तरह से अगर कभी एग्जाम में आ जाए कि चेसिस बनानी है ऑटोमोबाइल की तो आप ये सेम फिगर बना सकते हैं और इसी सेम फिगर को चेसिस के डायग्राम में भी बना सकते हैं। तो अब हम बात कर रहे हैं पोजीशन ऑफ क्लच की। तो क्लच का जो पोजीशन है वो आप देख सकते हैं, ये है पोजीशन।
ठीक है, ये है हमारी इंजन की शाफ्ट या कहते हैं क्रैंक शाफ्ट, और ये है हमारा गियर बॉक्स। तो आप देख सकते हैं दोनों के बीच में लगा होता है और जो हमारा इंजन होता है यहाँ से पावर का ट्रांसमिशन गियर बॉक्स में होता है। तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में क्लच को लगाते हैं और क्लच लगाने से क्या होता है कि जो पावर का ट्रांसमिशन होता है वो क्लच के हैंड, क्लच के हाथ में होता है। क्लच कब अप्लाई पावर को ट्रांसमिशन देगा, कब क्लच पावर ट्रांसमिशन नहीं देगा। तो ये काम होता है हमारा क्लच का और ये पोजीशन होती है हमारी क्लच की। आगे हम डिस्कस करेंगे कि Single Plate Clutch क्या होता है। अब Single Plate Clutch हम बताने से पहले एक चीज़ आपको बता दें कि जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको ये नोटिफिकेशन, हमारे जो भी नए वीडियोस आते हैं उनके नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो ये आगे चलिए आगे हम बात करते हैं अपने एक नए नए टॉपिक में, जो है कि है हमारा Single Plate Clutch. तो Single Plate Clutch को आप देख सकते हैं, हमने पूरा फिगर बढ़िया से बना रखा है। इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे कि किस किस तरह से Single Plate Clutch हमारा वर्क करता है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ है ये हमारा, अगर Single Plate Clutch की बात की जाए तो सबसे पहला चीज़ है ये हमारा इनपुट शाफ्ट, जो कि होता है हमारा इंजन शाफ्ट हमने लिखा है यहाँ पे, या इनपुट शाफ्ट, ये दोनों होती है हमारे। अब इसी इनपुट शाफ्ट के ऊपर हमारा फ्लाईव्हील लगा होता है, ठीक है। इनपुट शाफ्ट के ऊपर हमारा फ्लाईव्हील लगा, फ्लाईव्हील का हमने ये देखिए फिगर बना रखा है। ये एक हमारा सर्कुलर डिस्क होती है फ्लाईव्हील, जिस पे टीथ हमारे कटे होते हैं, और इसी फ्लाईव्हील पे हमारा पीनियन मीन्स एक छोटा गियर हमारा इस यहाँ पे इस पोजीशन पे अटैच होता है। तो यहाँ पर अटैच होता है तो इससे क्या होता है कि जो हमारा पीनियन होता है वो पीनियन हमारा टीथ, उसमें भी टीथ बने होते हैं, तो वो भी हमारा क्या होता है, वो भी हमारा जब फ्लाईव्हील रोटेट करता है टीथ के साथ तो हमारा ये पीनियन भी रोटेट करता है। और पीनियन हमारा अटैच होता है सेल्फ स्टार्टिंग। जैसे हम बाइक की बात करें तो बाइक पे हम जैसे ही की अपना की लगाते हैं तो की लगाने के दौरान क्या होता है कि जैसे की अपने की को ऑन करते हैं बाइक में तो क्या होता है कि जो पीनियन होता है पीनियन का मूवमेंट शुरू हो जाता है, और पीनियन का जो हल्का सा मूवमेंट होता है वो हमारा फ्लाई व्हील को रोटेट कराता है, और यहीं से जो थोड़ी सी पावर होती है ये पावर हमें इंजन शाफ्ट में मिलती है। लेकिन जैसे ही हमारा बाइक स्टार्ट होता है उसके बाद फ्यूल से जो पावर मिलती है वो फ्यूल से पावर सीधे फ्लाई व्हील को मिलती है। मीन्स एक स्मॉल स्टार्टिंग जो टॉर्क होता है वो स्टार्टिंग टॉर्क हमारा क्या होता है, फ्लाई व्हील को मिलता है। आगे हम बात करते हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा जो पोर्शन है ये हमने लिखा है क्लच प्लेट। तो यहाँ पर ये क्लच प्लेट लगा होता है, क्लच प्लेट और क्लच प्लेट के साथ अटैच होता है हमारी प्रेशर प्लेट। यहाँ पर हमने देख लीजिए, यहाँ पर हमने एक ही क्लच प्लेट का यूज़ किया है, इसे हम लोग कहते हैं इसे Single Plate Clutch. आगे हम बात करते हैं तो यहाँ पर लगा है प्रेशर प्लेट। प्रेशर प्लेट इसका नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि ये हमारा प्लेट जो होता है ये प्रेशर अप्लाई करता है क्लच प्लेट पर। आगे बात करें, ये आप देख सकते हैं ये हमारा लगा है डायफ्रागम। डायफ्रागम क्या होता है, एक तरह का ये स्प्रिंग होता है या हम कहें फ्लेक्सिबल स्प्रिंग होता है, जिसमें हम अगर हम सेंटर पे फोर्स लगाते हैं तो इनके एंड्स पर फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। देखिए अपने हमने आपको यहाँ पर एक डायफ्रागम का बना रखा है फिगर, जिसमें क्या होता है कि डायफ्रागम की जो ऊपरी सतह होती है ये उभरी हुई होती है। उभरी हुई होने के कारण जो सेंटर पोर्शन होता है ये उभरा हुआ होता है, मीन्स बाहर की ओर होता है, और इसके एंड्स के जो पोर्शन होते हैं वो अंदर की ओर हल्के से टिल्टेड होते हैं। तो ये हमारा डायफ्रागम है। आगे हम बात करें, ये होता है हमारा रिलीज बियरिंग ये, और लास्ट में हमारा ये लगा होता है आउटपुट शाफ्ट। यहीं से हमारा इनपुट से आउटपुट शाफ्ट की तरफ पावर ट्रांसमिशन होता है। तो ये हमारे क्या है, मेन मेन कंपोनेंट्स होते हैं Single Plate Clutch की। अब हम बात करते हैं वर्किंग की कि किस तरीके से हमारा ये Single Plate Clutch वर्क करता है। और जैसे ही हम बात करें कि इनपुट शाफ्ट में पावर मिलती है, इनपुट शाफ्ट में पावर मिलने के कारण इनपुट शाफ्ट में पावर मिलती है, इनपुट शाफ्ट ट्रांसमिशन देता है फ्लाई व्हील को, ठीक है। अब देखिए क्या होता है कि यहाँ पर एक चीज़ और बात की जाए कि यहाँ पर ये लगा होता है रिलीज बियरिंग। इस रिलीज बियरिंग के साथ लगा होता है हमारा क्लच पेडल, ठीक है, क्लच पेडल लगा होता है। तो जैसे ही अब हम जैसे ही ड्राइवर हमारा क्या होता है, ड्राइवर हमारा ब्रेक अप्लाई करता है, या कहते हैं क्लच, क्लच अप्लाई करता है। तो जैसे ही ड्राइवर हमारा क्लच अप्लाई करता है तो क्लच अप्लाई करने के कारण रिलीज जो बियरिंग होती है, रिलीज बियरिंग में हमारा मूवमेंट प्रोड्यूस होता है, और मूवमेंट जो प्रोड्यूस होता है वो सीधे डायफ्रागम में जाता है। तो डायफ्रागम में अभी मैंने बताया डायफ्रागम एक फ्लेक्सिबल डिस्क की तरह होती है। डिस्क की तरह होने के कारण क्या होता है कि जो सेंटर का पोर्शन होता है वो अंदर की ओर जाता है डायफ्रागम का, और जो एंड्स होते हैं वो हमारे बाहर की ओर आते हैं। मीन्स सेंटर और एंड्स जो होते हैं एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही क्लच, जैसे ही हमारा क्लच अप्लाई होता है, रिलीज बेयरिंग अंदर की ओर जाती है, तो अंदर, अंदर की ओर जाने के कारण जो डायफ्रागम के जो एंड्स होते हैं ये बाहर की ओर आते हैं, और बाहर की ओर आने के कारण यहाँ प्रेशर प्लेट भी सेम बाहर की ओर आती है, और बाहर की ओर आने के कारण जो क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट होता है इनके बीच का जो कांटेक्ट होता है वो क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लच प्लेट और फ्लाईव्हील के बीच में हमने ये कुछ पोर्शन बना रखा है। ये पोर्शन होती है हमारी फ्रिक्शन लाइनिंग, ये मेंशन करी हुई है। ये फ्रिक्शन लाइनिंग जो हमारी फ्लाईव्हील होती है और ये जो हमारी क्लच प्लेट होती है और प्रेशर प्लेट होती है, ये तीनों प्लेट जो होती हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ फ्रिक्शन लाइनिंग में अटैच होती हैं। तो जैसे ही हमारा प्रेशर प्लेट बाहर की ओर आता है तो क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट के बीच मूवमेंट क्या कहते हैं, अटैचमेंट जो होता है वो ख़त्म हो जाता है, और ख़त्म हो जाने के कारण फ्लाईव्हील और क्लच प्लेट अलग-अलग हो जाते हैं। अलग-अलग हो जाने के कारण इनपुट शाफ्ट और आउटपुट शाफ्ट अलग हो जाते हैं, और जो पावर का ट्रांसमिशन होता है इनपुट शाफ्ट से आउटपुट शाफ्ट की तरफ नहीं हो पाता है, या हम कहें ट्रांसमिशन रुक जाता है। तो ये होता है कि जब हम लोग क्लच पेडल को अप्लाई करते हैं।
अब सेकंड केस कि जब हमारा ड्राइवर क्लच पैडल रिलीज़ करता है तो रिलीज़ करने के कारण जो रिलीज़ बेयरिंग होती है ये बाहर की ओर आती है। बाहर की ओर आने के कारण जो डायफ्रागम है, डायफ्रागम को सेंटर पोर्शन बाहर की ओर आता है और एंड्स के जो पोर्शन होते हैं अंदर की ओर जाते हैं। तो इससे क्या होता है कि जो प्रेशर प्लेट होती है वो हमारी अंदर की ओर जाती है और अंदर की ओर जाने के कारण प्रेशर प्लेट हमारी क्लच प्लेट के साथ अटैच होती है और क्लच प्लेट के साथ अटैच होने के बाद ये हमारा फ्लाई व्हील से कनेक्टेड हो जाता है, क्लच प्लेट फ्लाई व्हील से कनेक्टेड हो जाता है। और कनेक्टेड होने के कारण क्या होता है कि इनपुट शाफ्ट और आउटपुट शाफ्ट के बीच में एक कनेक्शन प्रोड्यूस हो जाता है और कनेक्शन प्रोड्यूस होने के कारण जो हमारा पावर का ट्रांसमिशन होता है वो इनपुट शाफ्ट से आउटपुट शाफ्ट की तरफ होने लगता है। तो इस तरीके से हमारा ये Single Plate Clutch काम करता है। ठीक है बेटा, तो आगे हम ये हमने आपको पूरा वर्किंग को समझा रखा है कि किस तरीके से हमारा ये Single Plate Clutch वर्क करता है। ठीक है बेटा, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा और अगर कोई दिक्कत हो वर्किंग में तो हमें बताइएगा, हम आपको सॉल्व करेंगे। आगे हम डिस्कस करते हैं Multi Plate Clutch के बारे में कि Multi Plate Clutch कैसे काम करता है। Multi Plate Clutch नाम बताता है इसका कि मल्टी प्लेट यूज़ किए गए होंगे क्लच के और क्लच, क्लच का ऑपरेशन परफॉर्म किया गया होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये पोर्शन जो दे रखा है हमने, यहाँ पर तीन क्लच के प्लेट्स हमने लगा रखे हैं। यहाँ पर देखिए ये एक प्लेट है, एक ये प्लेट है, एक ये प्लेट है। ठीक है बेटा, यहाँ पे जिन, जिनकी थिकनेस या क्या मोटाई ज़्यादा है वो हमारी क्लच प्लेट्स है। एक दो तीन, तीन हमारी क्लच प्लेट्स लगी हैं और तीनों क्लच प्लेट्स के ऊपर फ्रिक्शन की लाइनिंग्स लगी हुई है। ठीक है, तो सेम हम बात करें, सेम फंक्शनिंग होती है, सेम वर्किंग होती है, जैसे हमारी Single Plate Clutch की होती थी सेम वर्किंग हमारी Multi Plate Clutch की होती है। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा इनपुट शाफ्ट होता है, इनपुट शाफ्ट से ये हमारा फ्लाई व्हील कनेक्टेड होता है और फ्लाई व्हील के बाद हमारा यहाँ पर ये हमने तीन क्लच प्लेट लगा रखे हैं और तीनों क्लच प्लेट, हर एक क्लच प्लेट के बीच में एक प्लेट लगी होती है जिसे हम सेपरेटर प्लेट्स कहते हैं। हर एक दो, हर दो क्लच प्लेट के बीच में एक प्लेट लगी होती है जिसे हम सेपरेटर कहते हैं। आगे देखिए ये हमारा प्रेशर प्लेट है और प्रेशर प्लेट के आगे हमारा ये डायफ्राम जो कि हमारा एंड्स जो होते हैं वो बोल्ट के थ्रू कनेक्टेड है। आगे ये हमारा रिलीज बियरिंग, रिलीज बियरिंग के ऊपर स्प्रिंग लगी है और स्प्रिंग ये हमारा जो होता है आउटपुट शाफ्ट होता है। तो यही सेम कंस्ट्रक्शन है हमारा, सेम वर्किंग है। <clears throat> क्यों, जैसे ही हमारा क्लच पेडल, जब भी हमारा ड्राइवर क्लच पेडल दबाता है तो दबाने के कारण रिलीज बेयरिंग में फोर्स डेवलप होता है, फोर्स हमारा ट्रांसमिट होता है डायफ्रागम में, डायफ्रागम के एंड्स बाहर की ओर जाते हैं और बाहर की ओर जाने के कारण प्रेशर प्लेट बाहर की ओर आता है और बाहर की ओर आने के कारण क्लच प्लेट पे जो प्रेशर होता है वो रिलीज़ हो जाता है और रिलीज़ होने के कारण जो क्लच प्लेट्स होती हैं वो हमारी फ्लाई व्हील से डी अटैच हो जाती है, मीन्स इन कॉन्टैक्ट होता है जो लूज़ हो जाता है, और लूज़ होने के कारण इनपुट शाफ्ट और आउटपुट शाफ्ट क्या होती है, अलग-अलग हो जाती है और पावर का ट्रांसमिशन रुक जाता है। और अब अगर क्लच पेडल को क्लच पेडल रिलीज़ करता है ड्राइवर तो उससे क्या होता है, रिलीज बेरिंग पे प्रेशर रिलीज होता है, डायफ्रागम का सेंटर पोर्शन अंदर बाहर की ओर आता है, जिससे एंड्स के पोर्शन अंदर की ओर जाते हैं, जिससे प्रेशर प्लेट भी अंदर की ओर प्रेशर अप्लाई करती है क्लच प्लेट पे। और क्लच प्लेट पे अप्लाई करने के बाद क्लच प्लेट हमारी क्या होती है, ये सारी क्लच प्लेट्स हमारी फ्लाईव्हील के जा, साथ जाके अटैच हो जाती हैं और अटैच होने के कारण इनपुट शाफ्ट और आउटपुट शाफ्ट हमारी एक दूसरे से जुड़ जाती हैं और जुड़ने के कारण पावर का ट्रांसमिशन अब शुरू हो जाता है और कंटिन्यूसली हमारा रहता है जब तक इसमें चेंजिंग नहीं आती। हमने यहाँ पे आपको दिखा रखा है ये क्लच प्लेट। क्लच प्लेट की जो हमारी सर्कुलर डिस्क जैसे होती है, इसके एंड्स पर फ्रिक्शन लाइनिंग्स लगी होती हैं, जो कि हमारा मूवमेंट जो भी हीट प्रोड्यूस होती है उसको, उसके कारण हमारा जो क्लच है वो हमारी ख़राब ना हो या उसको इफेक्ट ना पड़े। आप देख सकते हैं बीच में हमने ये तीन चीज़ बना रखी है, ये क्या हमारी स्प्रिंग है, मीन्स डैम्पिंग इफेक्ट। जैसे मान लीजिए डैम्पिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होता है, मीन्स स्प्रिंग में मूवमेंट प्रोड्यूस हो रहा है, तो मूवमेंट को ख़त्म करने के लिए हम लोग इस स्प्रिंग को लगाते हैं। या क्लच प्लेट पे जब हमारा मूवमेंट प्रोड्यूस होता है उसको रिलीज, उसको ख़त्म करने के लिए हम लोग स्प्रिंग्स का यूज़ किया जाता है। तो ये हमारा क्या होता है, ये हमारी वर्किंग होती है हमारी मल्टीप्लेट क्लच की। इसको हमने पूरा डिटेल में आपको समझा रखा है कि वर्किंग क्या होती है, पूरा आप इसे पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और पढ़ने के बाद हमें बताइएगा, अगर कोई भी डाउट प्रोड्यूस होता है वो हमें बताइएगा, हम आपको कमेंट सेक्शन में उसका आंसर देंगे। और हाँ जी, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल POLYTECHNIC CLASSES को सब्सक्राइब कर लें। आगे हम आपको इसके कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड करेंगे और कई important question regarding upcoming semester exams के लिए हम प्रोवाइड करेंगे। तो थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।